इस वीडियो में हम जानेंगे कि वर्कशीट में डेटा और फॉर्मूला एंटर कैसे करें। सेल में डेटा एंटर करना काफ़ी सिंपल है। हमें बस सेल पर क्लिक करना है और उसमें डेटा टाइप करना है। चलिए देखते हैं कैसे। सेल बी वन पर क्लिक करते हैं। जब आप इस सेल पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि ब्लैक बॉक्स इस सेल को हाईलाइट कर रहा है। इसका मतलब कि ये सेल अब एक्टिव हो चुका है। अगर मैं सी वन सेल को एक्टिव करना चाहता हूँ तो मैं सी वन पर क्लिक करूँगा। मैं कीबोर्ड में एरो कीज़ का भी यूज़ कर सकता हूँ इस एक्टिव सेल के इधर उधर मूव करने के लिए। अगर मैं डाउन की प्रेस करता हूँ तो अब C2 active cell हो गया है और अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ तो D2 active cell हो गया है। तो ये एक्टिव सेल क्या है? अगर कोई सेल एक्टिव है तो आप अपने कीबोर्ड पर जो भी टाइप करोगे वो डेटा उस सेल में एंटर हो जाएगा। तो मैं सेल B2 में कॉलम्स लिखना चाहता हूँ तो मैं सेल B2 पर क्लिक करूँगा या एरो कीज की मदद से सेल B2 तक जाऊँगा और फिर वहाँ कॉलम्स टाइप करूँगा। फिर मैं कीबोर्ड पर राइट एरो की प्रेस करूँगा और अब मैं सेल C2 पर हूँ। अब यहाँ सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी लिखते हैं, जो कि एक वर्कशीट में टोटल नंबर होता है कॉलम्स का। इसी तरह रोज एंटर करते हैं बी थ्री सेल में। रोज़ की संख्या दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होती है, तो ये हम यहाँ लिख देंगे। अगर आपको पिछली वीडियोस में याद हो तो मैंने आपसे पूछा था कि अगर आपको टोटल नंबर ऑफ़ रोज़ और टोटल नंबर ऑफ़ कॉलम्स पता हो तो क्या आप इस वर्कशीट में टोटल नंबर ऑफ़ सेल्स निकाल सकते हैं? तो चलिए इस वर्कशीट में कितनी सेल्स हैं पता लगाते हैं। इस सेल में सेल टाइप करेंगे और यहाँ फॉर्मूला लिखेंगे सेल्स को कैलकुलेट करने का। फॉर्मूला सेल C2 और C3 के नंबर्स का गुणनफल होगा। मतलब कि अगर हम नंबर ऑफ़ कॉलम्स को नंबर ऑफ़ रोज से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम नंबर ऑफ़ सेल्स निकाल सकते हैं। कोई फॉर्मूला एंटर करने के लिए हम इक्वल टू के सिंबल से स्टार्ट करते हैं, फिर हम उस सेल पर क्लिक करते हैं जो फर्स्ट वैल्यू कंटेन किए हुए है, फिर हम गुणा का सिंबल यूज़ करेंगे जो कि स्टार होता है, और फिर उस सेल को सिलेक्ट करेंगे जिसमें दूसरी वैल्यू है, मतलब सेकंड सेल को सिलेक्ट करेंगे। और जब मैं फिर एंटर करता हूँ तो ये जो नंबर है ये मुझे मिला है।
तो एक वर्कशीट में इतनी सेल्स होती हैं। ये जितने भी मैथमेटिकल सिंबल्स हैं, जैसे हमने अभी गुणा का सिंबल यूज़ किया और बाकी मैथमेटिकल फार्मूलाज हम आने वाली वीडियोस में काफ़ी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। यहाँ मैंने मल्टीप्लिकेशन का सिंबल एक एग्जाम्पल के लिए यूज़ किया है। अब इस सेल में हमें टोटल नंबर ऑफ सेल्स दिखाई दे रहे हैं, मतलब जो हमें वैल्यू निकली है वो दिखाई दे रही है। लेकिन इसी के साथ आप जो फॉर्मूला एंटर हमने किया है वो भी देख सकते हैं यहाँ फॉर्मूला बार में। ये जहाँ हमें फॉर्मूला दिखाई दे रहा है ये बार फॉर्मूला बार कहलाता है। फॉर्मूला बार हमें एक्टिव सेल के कंटेंट को दिखाता है। एक्टिव सेल डेटा और फॉर्मूला दोनों कंटेन कर सकता है। अगर इस सेल में डेटा होता तो फॉर्मूला बार में हमें डेटा दिखाई देता, और अगर यहाँ कोई फॉर्मूला है तो उसका आंसर हमें सेल में दिखाई देगा और जो एक्चुअल फॉर्मूला हमने यूज़ किया है वो हम फॉर्मूला बार में देख पाएंगे। इस फॉर्मूला बार के लेफ्ट में नेम बॉक्स है। नेम बॉक्स हमें एक्टिव सेल का नाम बताता है। तो इस समय हमारी एक्टिव सेल सी फोर है और यही नंबर हमें नेम बॉक्स में दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं इस सेल का नाम सी फोर, सी जो है कॉलम के लिए स्टैंड होता है और फोर जो है हमारी रो का नंबर है। तो अब हमने ये वर्कशीट बना ली है जिसके अंदर थोड़ा सा डेटा है। तो अब आप इस वर्कशीट को सेव करना चाहेंगे ताकि अगर हम अगली बार इसे खोलें तो हम यहीं से अपना काम शुरू कर सकें। वर्कशीट को सेव करने के लिए हम फाइल बटन का यूज़ करते हैं। इसके अंदर आप काफ़ी ऑप्शंस देख सकते हैं जैसे new, open, save, save as आदि। जैसा कि हम इस फाइल को पहली बार सेव कर रहे हैं, हम सेव एज पर क्लिक करेंगे और हम उस लोकेशन को सिलेक्ट करेंगे जहां हम इस फाइल को सेव करना चाहते हैं। मैं इस फाइल को अपने डेस्कटॉप पर सेव कर रहा हूं। मैं इस फाइल का नाम एक्सेल बेसिक्स के नाम से सेव कर रहा हूं। आप देख सकते हैं फाइल टाइप एक्सेल वर्कबुक में सिलेक्टेड है, जिसका default extension dot X L S X का है। एक्सेल की हर फाइल जो आप सेव करेंगे बाय डिफ़ॉल्ट उसका extension dot X L S X का होगा। अगर आप सेव लोकेशन को चेंज करना चाहते हैं तो आप इन नेविगेशन फोल्डर्स का यूज़ करके लोकेशन को चेंज कर सकते हैं, या आप इस टॉप बार पर टाइप कर कर भी लोकेशन चेंज कर सकते हैं। अब हम यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं कि मेरी वर्कबुक का नाम चेंज होकर Excel basic dot X L S X हो गया है। अगर मैं इस फाइल को मिनिमाइज करके डेस्कटॉप पर जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये फाइल है, इसका नाम Excel basic dot X L S X हो गया है।
और जब भी मैं इस फ़ाइल पर डबल क्लिक करूँगा तो वही सेम फ़ाइल ओपन हो जाएगी। एक बार जब कोई फ़ाइल अपनी लोकेशन पर सेव हो गई है तो आप उसके बाद उसमें कोई भी चेंज करते हैं तो आपको बस यहाँ सेव बटन पर क्लिक करना है, या आप फ़ाइल ऑप्शन में जाकर सेव पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए एक बार इस फ़ाइल को बंद करते हैं और इसे दोबारा ओपन करते हैं सेव्ड फ़ाइल आइकन पर डबल क्लिक करके। तो आप देख सकते हैं कि हमारी सेव्ड फ़ाइल ओपन हो गई है और आप इसको दोबारा कभी भी ओपन कर सकते हैं जब आप इस पर काम करना चाहें।